अत्यंत बुद्धिमान लोगों के राशि के रूप में कुंभ राशि की विशेष पहचान है, जिस कारण स्वाभाविक रूप से आप दूसरों से अलग होते हैं। किसी भी चीज़ पर बुद्धि से विचार करना, कोई भी कार्य बुद्धि से करना, यह आपका मूल स्वभाव है, जो कितना भी अच्छा क्यों ना हो, लेकिन आवश्यक नहीं कि वह सभी को पसंद आए, जिस कारण कुछ लोगों के साथ आपके संबंध अच्छे रहते हैं तो कुछ लोगों के साथ विवाद भी होते हैं। तो लोगों की पहचान कैसे करें ताकि आपका काम सरलता से हो जाए, यह विषय आपको समझना है तो यह वीडियो केवल आपके लिए है, इसे अंत तक देखना ना भूलें। नमस्कार, मैं Astro Guruma dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। jyotish salah इस नई श्रृंखला की हमने शुरुआत की है। इस संकल्पना का महत्व, उसकी आवश्यकता, वह सभी के किस प्रकार उपयोग में आने वाली है, इस संदर्भ में मैंने आपको पिछले भाग में विस्तार से बताया है। अर्थात घर के, बाहर के, परिचित, अपरिचित, रोज मिलने वाले, अचानक मिलने वाले, इन सभी लोगों से कैसा व्यवहार करना चाहिए, सभी के साथ कैसा बर्ताव करना चाहिए ताकि सभी से अच्छे संबंध बने रहे और काम भी उचित पद्धति से पूरा हो जाए। उससे भी महत्वपूर्ण बात है कि किसी के साथ विवाद ना हो। यह मैं आपको राशि के अनुसार बताने वाली हूँ। उसमें हम आज कुंभ राशि के संदर्भ में मेष से कन्या राशि तक वार्तालाप करेंगे। अर्थात कुंभ राशि के जातकों ने मेष से कन्या राशि के जातकों के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, किसके साथ कौन सी चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, किसके साथ आपके संबंध अच्छे बन सकते हैं और किसके साथ आपको संभल कर रहना होगा, ऐसे सभी विषयों पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। इसीलिए आज के भाग को अंत तक देखना ना भूलें। साथ ही जैसा मैंने पहले भी कहा था कि अगले भाग में आपको कौन से राशि की जानकारी प्राप्त करनी है, वह आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजें। जिस राशि के लिए कमेंट सबसे अधिक आएंगे उस राशि पर हम सबसे पहले वीडियो बनाएंगे। यह जानकारी आपको अच्छी लगे तो उसे लाइक शेयर करना ना भूलें ताकि दूसरों तक पहुंच पाए। प्राकृतिक कुंडली के लाभ स्थान में अर्थात इच्छा पूर्ति के स्थान में आने वाली शनिदेव की मूल त्रिकोण राशि को हम कुंभ राशि कहते हैं। अत्यंत बुद्धिमान लोगों के राशि के रूप में कुंभ राशि की पहचान है। पूरे विश्व के न्यायाधीश शनिदेव आपके राशि स्वामी है। सामने वाले व्यक्ति की कोई भी गलती फिर वह कितनी भी छोटी क्यों ना हो, उसे आप सरलता से पकड़ लेते हैं, क्योंकि बुद्धिमत्ता का वरदान लेकर आप इस विश्व में प्रवेश करते हैं। फिर भी रोज की दिनचर्या में अन्य राशि के जातकों से व्यवहार करते समय कभी न कभी विवाद होने की संभावना होती है। यदि आप अन्य राशियों के स्वभाव को समझ ले तो विवाद की संभावना कम हो जाती है, जिस कारण जीवन अधिक सुखद, सुखकर बन सकता है। ज्योतिष शास्त्र का अध्ययन करते समय प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष होने वाला लाभ है कि लोगों को पहचानने की कला हम सीखते हैं, क्योंकि रोज की दिनचर्या में हम कई लोगों से मिलते हैं। प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से कई लोगों के साथ हमारा संबंध आता है। ज्योतिष शास्त्र में अध्ययन से उनके विचार, उनके स्वभाव को हम समझ सकते हैं। इसी विषय को हम इस श्रृंखला के माध्यम से बताने का प्रयास कर रहे हैं। अर्थात सामने वाली व्यक्ति कैसी है, उसका स्वभाव कैसा है, यह आपको पहले से ही पता हो तो उनके व्यवहार करना सरल हो जाता है। अब लोगों के स्वभाव की पहचान कैसे करें, तो यह राशि के अनुसार अत्यंत सरल है। सामने वाले व्यक्ति की केवल राशि की पहचान आपको करनी है, उससे आप उस व्यक्ति का स्वभाव, उसके विचार, उसके कार्य करने के पद्धति का अंदाज़ा लगा सकते हैं। वह कैसे, तो इसी विषय को अब हम कुंभ राशि की दृष्टि से समझने वाले हैं। सबसे पहले हम मेष राशि का विचार करेंगे, अर्थात मेष राशि के जातकों से आपका संबंध आए तो क्या परिणाम होंगे। सबसे पहली बात है कि मेष राशि का स्वामी मंगल और आपके राशि स्वामी शनिदेव में शत्रुत्व का रिश्ता है। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि शनिदेव मेष राशि में नीच अवस्था को प्राप्त करते हैं, जिस कारण मेष राशि उन्हें पसंद नहीं आती। इसीलिए ज्योतिष नियमों के अनुसार कुंभ और मेष राशि के जातक एक दूसरे से विवाह कर नहीं सकते। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार उसकी अनुमति नहीं दी जाती। मेष राशि के साथ आपकी जोड़ी बन नहीं सकती। जैसा हमें पता है, साहसी, आक्रामक, अग्रेसिवनेस यह मेष राशि की विशेषता है। तो कुंभ राशि विभिन्न प्रकार के अनुभव से संपन्न एवं गंभीर होती है, जिस कारण उनका अग्रेसिवनेस आपको कतई अच्छा नहीं लगता। लेकिन किसी भी कारण से यदि आपका संबंध मेष जातकों से आए तो एक बात समझ लेनी है कि अग्रेसिवनेस यह उनके स्वभाव का मूल भाग है। वे उसी के अनुसार व्यवहार बर्ताव करने वाले हैं, तभी आपके संबंध अच्छे हो सकते हैं।
तभी आप उनके साथ जुड़ सकते हैं, साथ में काम भी कर सकते हैं। उसके बाद वृषभ राशि की दृष्टि से विचार करें तो यह शुक्रदेव की राशि है। आपके राशि स्वामी शनिदेव और वृषभ राशि के स्वामी शुक्रदेव में मित्रता है। शुक्र अर्थात राक्षस गुरु शुक्राचार्य, तो शनि राक्षस ग्रह माने जाते हैं। यह सभी चीज़ें भले ही सकारात्मक लगती हो, लेकिन कुंभ और वृषभ यह दो राशियां एक दूसरे के केंद्र स्थान में आती है। दोनों के राशि स्वामी मित्र होने के कारण आपकी जोड़ी बननी चाहिए, लेकिन एक दूसरे के केंद्र स्थान में आने वाली राशियां होने के कारण आप में कई बार विवाद होते हैं, कई बार वह बढ़ भी सकते हैं। इसीलिए विवाह का विषय हो तो दोनों मूल कुंडलियों का सखोलता से अध्ययन करना आवश्यक होता है। कुंडली के अन्य ग्रह स्थिति शुभ हो तो ऐसे विवाह का विचार किया जा सकता है, अर्थात अन्य ग्रह स्थिति सकारात्मक होने पर विवाह किया जा सकता है। संक्षेप में कुंभ और वृषभ राशि की जोड़ी बन सकती है। केवल एक दूसरे के केंद्र स्थान में आने वाली राशियां होने के कारण कभी ना कभी विवाद हो सकता है। यह बात दोनों ने ध्यान में रखनी चाहिए, तभी आप एक दूसरे के साथ अच्छा काम कर सकते हैं। मिथुन राशि की दृष्टि से विचार करें तो कुंभ और मिथुन यह दोनों वायु तत्व की राशियां हैं। मिथुन युवा राशि तो कुंभ प्रौढ़ राशि मानी जाती है। साथ ही मिथुन राशि का स्वामी बुध और कुंभ राशि के स्वामी शनिदेव में प्राकृतिक रूप से मित्रता है। मिथुन राशि आपके पंचम स्थान में अर्थात क्रिएटिविटी के स्थान में आती है, जिससे होता क्या है कि मिथुन राशि की बालिशता, उसका लगातार बोलना कुंभ राशि के द्वारा सुनने के कारण उनकी क्रिएटिविटी कुंभ राशि में भी उतरती है, क्योंकि कुंडली का पंचम स्थान कला का, क्रिएटिविटी का स्थान होता है। फिर कुंभ राशि का अनुभव और मिथुन राशि की ऊर्जा का संयोग होकर सकारात्मक स्थिति निर्माण होती है। आप दोनों एक दूसरे के साथ उन्नति कर सकते हैं। मिथुन राशि के भाग्य स्थान में कुंभ राशि आती है, जिस कारण यह दोनों राशियां एक दूसरे के लिए लाभकारी होती है। आपकी अच्छी जोड़ी बन सकती है। आप एक दूसरे के साथ अच्छा काम भी कर सकते हैं, एक दूसरे को अच्छे से समझ सकते हैं, एक दूसरे की उन्नति में सहयोग दे सकते हैं। इतना ही नहीं, कुंभ और मिथुन राशि के जातक एक दूसरे के साथ विवाह भी कर सकते हैं। ज्योतिष में कुंभ और मिथुन राशि के विवाह को प्राथमिकता दी जाती है। अर्थात कुंभ जातकों ने एक बात ध्यान में लेनी है कि सामने यदि मिथुन राशि का जातक है तो वह थोड़ा अधिक अवश्य बोलेगा।
वह उसका मूल स्वभाव होता है। साथ ही मिथुन जातकों ने भी ध्यान में लेना है कि कुंभ जातक थोड़ा कम बोलने वाले हैं, वे बोलने की तुलना में काम अधिक करेंगे। साथ ही उनकी बातें मुद्दे के अनुसार होगी। इस विषय को मिथुन जातक यदि समझ लेते हैं तो आपके अच्छे संबंध बन सकते हैं। कर्क राशि की दृष्टि से विचार करें तो कुंभ और कर्क यह दोनों राशियां एक दूसरे के मृत्यु षडाष्टक में आती है। साथ ही दोनों के राशि स्वामी एक दूसरे के शत्रु भी है, अर्थात शनि और चंद्रमा में शत्रुत्व का रिश्ता है, उसे हम विष योग भी कहते हैं। जिस कारण विवाह के लिए यदि कुंभ और कर्क राशि की कुंडली आए तो हम उस विवाह के लिए अनुमति नहीं देते हैं। कुंभ अत्यंत गंभीर एवं समझदार राशि है तो कर्क संवेदनशील लोगों की राशि मानी जाती है। यह बड़ा अंतर दोनों राशियों में दिखाई देता है। साथ ही कुंभ वायु तत्व की राशि है तो कर्क जल तत्व की राशि है। कुंभ काम त्रिकोण की राशि है तो कर्क मोक्ष त्रिकोण की राशि है। भौतिक सुखों के साथ जीवन व्यतीत करना यह कुंभ राशि का लक्ष्य होता है तो मोक्ष प्राप्ति की दिशा में मार्गक्रमण करना यह कर्क राशि का लक्ष्य होता है। ऐसा बड़ा अंतर दोनों राशियों में होता है, इसीलिए कुंभ और कर्क राशि की जोड़ी बन नहीं सकती। लेकिन अन्य किसी भी कारण से आपका संबंध कर्क जातकों से आए, अर्थात आपका बॉस कर्क राशि का होगा, आपके साथ काम करने वाले सहकारी कर्क राशि के होंगे, या आप किसी काम से व्यवहार के लिए गए सामने वाले अधिकारी कर्क राशि के होंगे, तो उनकी संवेदनशीलता को समझकर यदि आप बात करते हैं तो आपका काम शीघ्र हो सकता है। कई बार हमें किसी से काम निकालना होता है, उसके लिए कई ऑफिसेस में हम जाते हैं, कहीं खरीदारी के लिए जाते हैं, तब हमें उचित कीमत में उचित वस्तु अपेक्षित होती है और सामने वाली व्यक्ति यदि कर्क राशि की है, उनसे आपने संवेदनशीलता के साथ बात करनी चाहिए, जिसका काम, जिससे आपका काम सरलता से पूरा हो सकता है। सिंह राशि की दृष्टि से विचार करें तो यह राशि आपके सप्तम स्थान में आती है। अब यहाँ पर विशेष बात है कि कुंभ और सिंह यह दो राशियाँ एक दूसरे के समसप्तक स्थान पर आती है, अर्थात प्राकृतिक कुंडली की दृष्टि से विचार करें तो हम उन्हें मेड फॉर ईच अदर कह सकते हैं। इन दोनों राशियों की एक विशेषता है कि सिंह राशि में कोई भी ग्रह उच्च अवस्था को प्राप्त नहीं होता, क्योंकि राजा के सामने कोई उच्च हो नहीं सकता। राजा की सबसे उच्च स्तर होता है। उसी समय कुंभ राशि में कोई ग्रह उच्च अवस्था को प्राप्त नहीं होता, क्योंकि कुंभ सबसे अधिक बुद्धिमान राशि है। अपनी बुद्धिमत्ता के कारण वे दूसरों की उच्चता को नहीं मानते हैं। इन दोनों राशियों के कोई ग्रह उच्च न होने के कारण एक दूसरे का सम्मान करना उन्हें आता है। फिर भी दोनों के राशि स्वामी एक दूसरे के शत्रु है, इसलिए कुंभ और सिंह जातक राशि के जातकों ने एक दूसरे के साथ विवाह करना नहीं चाहिए। ज्योतिष नियमों के अनुसार उसके लिए अनुमति नहीं दी जाती, लेकिन अन्य रिश्तों में या अन्य किसी कारण से यदि आपका संबंध सिंह जातकों से आए और आपने उन्हें उचित सम्मान देते हैं तो आपके अच्छे संबंध बन सकते हैं। आप एक दूसरे के साथ अच्छा काम कर सकते हैं। कन्या राशि की दृष्टि से विचार करें तो राशि स्वामी बुध और कुंभ राशि के स्वामी शनि देव में मित्रता का रिश्ता है। यह बात भले ही शुभ लगती हो, लेकिन यह राशियाँ एक दूसरे के षडाष्टक में आती है, अर्थात यहाँ प्रीति षडाष्टक आता है। उसके पीछे एक शास्त्रीय कारण है। कन्या बुधदेव की मूल त्रिकोण राशि है, जो अति चिकित्सक मानी जाती है, तो कुंभ राशि बुद्धिमान मानी जाती है। सामने वाले व्यक्ति की अत्यंत छोटी सी गलती आप सरलता से पकड़ लेते हैं, जिस कारण एक दूसरे की गलतियां निकालने की यहाँ पर संभावना होती है। यदि कुंभ जातकों का विवाह कन्या जातकों से या कन्या जातकों का विवाह कुंभ जातकों से हुआ तो दोनों तटस्थ रहने की भूमिका निभानी चाहिए, ताकि आपका सांसारिक जीवन सुखकर बन सके। अन्य रिश्तों में या किसी अन्य कारण से कन्या जातक के साथ आपका संबंध आए तो आपको कुछ बातें विशेष रूप से ध्यान में लेनी है। वे अति चिकित्सक होंगे, वे अति स्वच्छता प्रिय होंगे। कन्या जातक बुद्धिमान भी होते हैं। उनके इस स्वभाव को संभाल कर व्यवहार करना आपके लिए आवश्यक होता है, तभी आपकी उनसे मित्रता हो सकती है और तभी आप उनके साथ अच्छा काम कर सकते हैं। इस प्रकार कुंभ राशि के जातकों ने मेष से कन्या राशि के जातकों के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, यह समझने के लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है। हम यही रुकते हैं। अगले भाग में हम शेष राशियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए पुनश्च अवश्य मिलेंगे। यह जानकारी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि दूसरों तक पहुंच पाए। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।